Hello friends, welcome to Sarwodaya IAS. जिस तरह मैंने एक वीडियो के थ्रू आपसे प्रॉमिस किया था कि मैं कर PRATIYOGITA DARPAN CURRENT AFFAIRS का जो है वो मंथली कवर कराऊँगा आपको, और ये CURRENT AFFAIRS आपके लिए इम्पोर्टेंट है। यूपीपीसीएस 2023, 68 bpsc, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन मिलेंगे आपको यहाँ से, और यूपीएसएससी के बहुत से एग्जाम्स के लिए, ठीक है। इस UPPCSJ जुडिशरी के लिए भी इम्पोर्टेंट है, जो कि एग्जाम आपका जनवरी फरवरी में होना है, जो कि एग्जाम आपका फरवरी मार्च में होना है, सॉरी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को, पूरा देखिएगा और बहुत ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। स्टार्ट करते हैं। देखिए, पहली न्यूज़ है कि ये, ये नेशनल न्यूज़ से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ। तो पहली न्यूज़ है आपकी कि जो आईएएफ है वो पहला home made light combat helicopter इसको मिला है, जिसका नाम है प्रचंड। क्या नाम है? प्रचंड। इसको डिज़ाइन और डेवलप किया है हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड। आप लोग इसको सुन लें दो तीन बार, या तो इसको सुन लें पूरे वीडियो को, या तो आप इसके साथ पेन पेन कॉपी रख के आप इसको आ, अपना वो नोट्स बना सकते हैं। तो डिज़ाइन और डेवलप किया इसको हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड ने, और इसको जो इंडक्ट किया है वो इस उसमें गए थे वो आपके होम, जो आपके डिफेंस मिनिस्टर हैं राजनाथ सिंह, ठीक है। ये इतनी इन्फॉर्मेशन इनफ है इस पर्टिकुलर न्यूज़ के लिए। लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है, प्रचंडा नाम है इसका, और राजनाथ सिंह जी ने इसको इनॉग्रेट किया, और साथ ही साथ आपका हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने इसको डिज़ाइन और डेवलप किया है, ठीक है। मिलते नेक्स्ट न्यूज़ पे जाते हैं। अगली न्यूज़ है कि PM declares Modhera as India's first solar powered village. India's first solar powered village. तो मोढेरा इससे पहले जो है वो सन टेम्पल के लिए जाना जाता था, ये विलेज जो है ये सन टेम्पल के लिए जाना जाता था। अब यहाँ पे आपका पहला सोलर इसको, इसको जो है पहला सोलर पावर्ड विलेज कहा गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा Modhera is in Gujarat, Modhera is in Gujarat, ठीक है। मूव करते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। ये PM visits Ujjain and inaugurates Mahakal Lok corridor project, Mahakal Lok corridor development project, ठीक है। तो ये है महाकालेश्वर, महाकालेश्वर टेम्पल कॉरिडोर इसको भी कहा और भी कहा जाता है, ठीक है। तो इसको इनॉग्रेट किया है पीएम ने ग्यारह अक्टूबर को, और तो ग्यारह अक्टूबर को इसको इनॉग्रेट किया है। अच्छा, ये जो है ये बारह ट्वेल्व जो ज्योतिर्लिंगास हैं इन कंट्री में, उनमें से एक है जिसमें ये डिवोटीज एवरी ईयर जिनको विजिट करते हैं, तो उन बारह ज्योतिर्लिंगास में से ये एक है, ठीक है।
Mahakaleshwar temple is in Ujjain, is in MP. ठीक, moving to the next news. Adani Green Energy Limited launches world's largest wind solar, wind solar power plant. World's largest wind solar power plant. सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज क्या है इसके लिए? राजस्थान। किसका ये प्रोजेक्ट है? अडानी ग्रुप का। कैपेसिटी क्या है? सिक्स, सिक्स हंड्रेड एम वी, ठीक, सिक्स हंड्रेड एम वी इतनी इसकी capacity, six hundred M V. Rajasthan के जैसलमेर में इसको ओपन किया गया है। और किसने? अडानी ग्रीन ने। Adani Green, world's largest wind solar power plant. ठीक है, moving to the next news. PM inaugurates fourth Vande Bharat, fourth, fourth important है, वंदे भारत एक्सप्रेस। ठीक, फोर्थ वंदे, अच्छा ये फोर्थ जो इनॉग्रेट हुई ये कहाँ से कहाँ तक है? ये है Delhi to New Delhi to Una, Una is in Himachal Pradesh, Delhi to Una. अच्छा, इसके अलावा पहली चली थी आपकी, पहली चली थी आपकी वाराणसी टू न्यू दिल्ली, पहली चली थी वाराणसी टू न्यू दिल्ली, दूसरी चली थी दिल्ली टू कटरा, ठीक, दूसरी चली थी दिल्ली टू कटरा, और तीसरी जो चली थी वो मुंबई टू गांधीनगर, मुंबई टू गांधीनगर। ठीक है, तो अब फोर्थ चली है, फोर्थ चली है दिल्ली टू ऊना, हिमाचल प्रदेश। ठीक है, moving to the next news. PM inaugurate second United United Nation World Geospatial Information Congress in Hyderabad. Hyderabad में, हैदराबाद इज इंपॉर्टेंट. ठीक है, तो वर्ल्ड जियोस्पेशल इंफॉर्मेशन कांग्रेस कहाँ हुई? हैदराबाद में। इनॉग्रेट किसने किया? पीएम ने। ठीक, moving to the next news. Yes, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, पीसीएस हो या कोई भी एग्जाम हो, ये इंपॉर्टेंट है। देखिए अब इसमें क्या है भाई, डी वाई चंद्रचूड़ क्या है? फिफ्टी एट्थ है, तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या हो जाएगा आपके लिए? फोर्टी एट्थ, फोर्टी नाइन्थ। ठीक, तो फोर्टी नाइन्थ थे आपके ललित, ललित, ठीक, क्योंकि ललित, और इससे पहले थे रमन्ना। ठीक, फिफ्टी एट्थ कौन है? डी वाई चंद्रचूड़। अच्छा, डी वाई चंद्रचूड़ सर जो है इनको स्कॉलर जज भी कहा जाता है। ठीक है, ये किसी यूनिवर्सिटी में जाते हैं तो लोग, बच्चे एकदम मतलब पागलों की तरह इनके पीछे दौड़ते हैं, इनकी बहुत रिस्पेक्ट है। तो इनसे देश को भी बहुत उम्मीदें हैं कि ये आएँगे और कुछ अच्छे जजमेंट्स भी देंगे। ठीक है, कुछ नया वो सेट करेंगे स्टैंडर्ड जो कि अभी बड़ा डाउन है। ठीक है, okay, moving to the next question, moving to the next news. हाँ, Central government approves first suspension bridge in India. First suspension bridge जो है सर वो, वो कृष्णा रिवर पे बनेगा। किस पे बनेगा? कृष्णा रिवर में। और ये पास करेगा, ये पास करेगा Nallamala hills, Nallamala forest range, Nallamala forest range से होके ये पास करेगा। कृष्णा रिवर पे है और, और ये कनेक्टिंग बनेगा across the, uh, river, uh, uh, Krishna river, connecting Telangana and, um, Andhra, Telangana और आंध्रा प्रदेश को कनेक्ट करेगा, ठीक है। नल्लामाला फॉरेस्ट से होके गुजरेगा, ठीक है। ये first cable stayed cum suspension bridge है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। Okay, moving to the next question. PM lays foundation stone of second bulk drug park in Una. ठीक, अब यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखनी है कि क्योंकि हम एक चीज़ होती है मेडिसिन में, एक चीज़ होती है एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट, ये, ये सबसे मेजर पार्ट होता है आपकी मेडिसिन का, जो कि इंडिया, जो कि इंडिया टोटली डिपेंडेंट था चाइना से, टोटली डिपेंडेंट था चाइना से। तो अब उस चाइना की डिपेंडेंसी को कम करने के लिए इस, अ, बल्क ड्रग पार्क को ऊना हिमाचल प्रदेश में इनॉग्रेट किया गया है, ठीक है। और इससे हमारी डिपेंडेंसी कम होगी। और कहाँ पर है ये, तो हिमाचल प्रदेश ऑप्शन आ सकता है, या आप ऊना हिमाचल प्रदेश साथ में लिख के आएगा, ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। Moving to the next news. हाँ, INS Arihant launch, launcher submarine launched ballistic missile, ठीक है। अच्छा, आईएनएस अरिहंत जो है ये फर्स्ट इंडिजीनियस सबमरीन है, ठीक है, न्यूक्लियर कैपेबल भी है। तो इसने लॉन्च किया है सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल। इसने कौन सी, S L B M, S L B M को लॉन्च किया है इसने, ठीक है। तो और कहाँ, ये इंपॉर्टेंट है, कहाँ, बे ऑफ बंगाल में। कुछ ही न्यूज़ होती हैं जिन पे आपको ध्यान देना है, टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं करना है। बे ऑफ बंगाल कहाँ हुआ, बे ऑफ बंगाल। क्या है I N S Arihant, submarine है। क्या लॉन्च किया, सबमरीन, क्या है, बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च किया, ठीक है। Moving to the next news, Indian air force celebrates ninety eighth air force day at Chandigarh, ठीक। अब क्या इंपॉर्टेंट है, कब स्टैब्लिश हुआ था इंडियन एयरफोर्स, 1932 में, 2022, 90 साल हो गए। कहाँ सेलिब्रेट किया गया, चंडीगढ़। कहाँ सेलिब्रेट किया गया, चंडीगढ़। अच्छा, इतनी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, ये आप लिख लीजिए। 1932, 90 साल हो गए, चंडीगढ़ में इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है। इसके बाद एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, इंडिया की जो एयरफोर्स है वो fourth largest air force, air force है। कौन कौन है हमसे आगे, यूएसए, चाइना, रशिया।
UNA, USA, China, Russia, फिर क्या है? इंडिया, ठीक है, फोर्थ लार्जेस्ट। और president of India is, president of India hold the rank of supreme commander of air force. Supreme commander of air force कौन? President of India. Okay, moving to the next news. World's oldest dock Lothal. Lothal sir Gujarat में आता है, ये आपका अरेबियन सी हो गया, ये आपका गुजरात हो गया, और इसमें यहाँ पे लोथल एक पोर्ट है जो कि Indus valley, I V C, Indus valley civilization के ज़माने से है, तो ये ओल्डेस्ट कहलाता है, ओल्डेस्ट पोर्ट, ठीक है। Set to get national maritime heritage complex, इसको एक नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स का दर्जा मिलेगा, ठीक है। अच्छा, तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है? लोथल याद रखना है, ठीक, और लोथल याद रखना है और नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स को याद रखना है, ठीक है। बाकी आप इसको एंशिएंट हिस्ट्री के थ्रू आप इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा, क्या है लोथल, क्या है वेरियस साइट्स, क्योंकि ये क्वेश्चन भाई कुछ चीज़ें हैं जो आपको मिलनी ही मिलनी है। जैसे एंशिएंट इंडिया में India Indus valley civilization, Indus valley civilization, then आपका वैदिक पीरियड, ठीक है, देन आपका बुद्धिज़्म और देन आपका जैनिज्म। कुछ अगर पढ़ने का टाइम ना हो तो इतना ज़रूर पढ़ के एग्जाम में जाना पीसीएस और पीसीएस एग्जाम्स के लिए, तो आपको आराम से दो तीन क्वेश्चन इसी में मिल जाएंगे, ठीक है। Okay, moving to the next question, moving to the next news. PM inaugurates 98th Interpol General Assembly. अब पीएम ने इनॉग्रेट किया, पहली न्यूज़, 98th एक ये न्यूज़, और न्यू दिल्ली में होती है। अच्छा ठीक, ये इतना इंपॉर्टेंट है। उसके बाद 25 इयर्स के बाद, 25 इयर्स के बाद जनरल असेंबली हो रही है इंटरपोल की, जनरल असेंबली हो रही है 25 इयर्स के बाद, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सिर्फ हम आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स इसके दे रहे हैं। अच्छा, इन्होंने पहला आ, अपना मेटावर्स भी लॉन्च किया है यहाँ पर। मेटावर्स ज़रूर इसको देख लीजिएगा आप लोग गूगल करके, ठीक है, क्योंकि ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी का पार्ट है। तो इन्होंने पहला अपना वो लॉन्च कर दिया है जिसके अंदर इंटरपोल सिक्योर क्लाउड होगा, ठीक है, जिसमें जिसमें आपकी न्यूट्रलिटी को मेंटेन रखा जाएगा और तमाम चीज़ें होंगी। तो ये आप याद रखिएगा। यहाँ पे इन्होंने मेटावर्स लॉन्च किया, पीएम ने इनॉग्रेट किया, नाइन्टी एट्थ है और जनरल असेंबली 25 ईयर के बाद हो रही है। कहाँ हुई ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, न्यू दिल्ली, ठीक है। Okay, moving to the next news. अब हम एंटर करते हैं वर्ल्ड पे। तो world's first space tourist sign up for moon, तो ये एक है Dennis T Dennis Dennis Tito, ये जो है थर्टी टू, इनकी एज है एट्टी टू, इनकी एज है एटी टू ईयर और इन्होंने साइन अप किया है एलॉन मस्क की जो स्टारशिप है इसमें ये फिर ये मून पे जाएँगे, ठीक है, ठीक है। ये 2001 में गए थे, 2001 में ये एक बार हो आए हैं मून पे और फिर से इनका जाने का प्लान है। डेनिस टीटो नाम है इनका, ये पहले स्पेस टूरिस्ट हैं जो भी नेक्स्ट जो मिशन जाने वाला है, ठीक है। Moving to the next question, Israel and Lebanon signs agreement on maritime border and gas field. अच्छा, <clears throat> इसराइल और लेबनान, ठीक, जैसे ये मेडिटेरेनियन सी है, ये इसराइल है, ठीक है, और ये लेबनान है, ऐसा मामला है इनका, ठीक। तो ये, ये हिस्सा जो है मेडिटेरेनियन सी का, ये, ये गैस फील्ड और इन सब चीज़ों से मतलब इसमें रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा हैं। तो इस पर एक इन्होंने हिस्टोरिक डील करके अपनी जो इनकी जो वो थी, अरे जो भी टेंशन थी उसको सॉल्व करने की कोशिश की है, ठीक है, ताकि ये जो नेचुरल रिसोर्सेज है इसको एक्सप्लॉइट किया जा सके, ठीक है। डायग्राम के थ्रू मैंने समझा दिया, आप इसको एक बार मैप पे देख लीजिएगा तो ये चीज़ें आपके दिमाग में बैठ जाएंगी। Okay, moving to the next question, moving to the next news. Historic MOU, memorandum of understanding sign to launch India's RuPay debit card. ये कहाँ पे हुआ है? ओमान में। ये कहाँ हुआ है? ओमान में, ओमान में। अच्छा, इसको किसने डेवलप किया रुपे डेबिट कार्ड को? National Payment Corporation of India, National Payment Corporation of India ने इसको लॉन्च किया है। तो ये एक एमओयू किसके बीच में है? National Payment Corporation of India and Central Financial Institute of Oman, ठीक है। तो ओमान याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है, और रुपे डेबिट कार्ड, ठीक, ये इंपॉर्टेंट है। अगर आ जाए किसने डेवलप किया है तो एनपीसीआई ने, National Payment Corporation of India. Okay, moving to the next news. Burkina's Ibrahim Traore world's youngest president at 34, 34 years के हैं और ये वर्ल्ड यंगेस्ट प्रेसिडेंट है इस वक्त, दुनिया के यंगेस्ट प्रेसिडेंट में आते हैं। बुर्किना फासो याद रखिएगा, इब्राहिम त्राओरे, ठीक, इनको याद रखिएगा आप। Moving to the next news. सिर्फ हम आपको इन्फॉर्म, मतलब वन लाइनर टाइप का कर रहे हैं। मैं एक, मैं एक लाइन लिखता हूँ, उसके नीचे दो, दो तीन जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ हैं, इसको आप अगर चार पांच बार सुन लेंगे या आप इसको पेन से अपना यूज़ कर लेंगे तो आप ये समझेंगे कि दो पेज में आपके पास फर्स्ट क्लास वो हो जाएगा। ये फर्स्ट पार्ट है, ये फर्स्ट पार्ट है, सेकंड पार्ट मैं, अ, कल अपलोड कर दूंगा, सेकंड पार्ट कल अपलोड कर दूंगा। दोनों ही छोटे वो वीडियोज़ होंगे, तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। साथ ही साथ मैं, अ, टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा, उस पर मैं क्विज भी कराता हूँ, उस पर मैं मेंस की भी आंसर राइटिंग कराता हूँ, ठीक है।
Okay, Russia launches rocket from US after fifty twenty years. थोड़ी टेंशन चल रही थी इस वजह से नहीं कर पा रहे थे, लेकिन अब इन्होंने रिसेंटली जो है SpaceX Falcon nine rocket and Dragon capsule with multiple crew of four astronauts इसमें कोई लॉन्च किया। SpaceX Falcon nine rocket carrying Kennedy Space Center से इन्होंने फ्लोरिडा से ये लॉन्च किया गया है, ठीक है, फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया है। रॉकेट कौन सा है? SpaceX Falcon nine, Falcon nine, ठीक है। और ठीक, ये स्पेस एक्स फैल्कन नाइन फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया है और रशिया ने यूएस से लॉन्च किया है ट्वेंटी ईयर्स, टेंशन जो चल रही थी उसकी वजह से नहीं हो पा रहा था। ओके, आगे आते हैं। ऋषि सुनक के तो बड़ा न्यूज़ में थे, ठीक है, the first British first British Asian prime minister. अच्छा, इसमें इसमें आप एक चीज़ को और याद रखिएगा कि अच्छा, पहली चीज़ तो ये फिफ्टी सिक्स्थ यूके के प्राइम मिनिस्टर बने हैं, फिफ्टी सिक्स्थ, ठीक। इसके अलावा सॉरी ये फिफ्टी सेवेंथ है, fifty seventh, fifty seventh UK के प्राइम मिनिस्टर हैं ये। पहली चीज़ ये इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़, इनके कैबिनेट को ज़रूर देख लीजिएगा, इनके कैबिनेट को ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो आ, आ रहे हैं ना वो इसी चीज़ के अराउंड आ रहे हैं, बहुत डीप में पूछे जाते हैं। खास करके मैं बात कर रहा हूँ सिक्सटी एट्थ bpsc के लिए, ठीक। इनके कैबिनेट को ज़रूर ठीक से पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ हंड्रेड परसेंट आप श्योर हो सकते हैं कि इसमें क्वेश्चन एक आ जाएगा, हंड्रेड परसेंट श्योरिटी से बोल सकता हूँ। और क्वेश्चन थोड़ा सा वैसा आएगा, ऋषि सुनक को तो कभी पूछेंगे ही नहीं, वो उनकी कैबिनेट को पूछ लेंगे, ये पूछ लेंगे कौन इनकी कैबिनेट में नहीं है, ठीक। तो थोड़ा सा क्वेश्चन जो है ना वो थोड़ा सा टफ आएगा और आएगा ज़रूर, तो इसको ज़रूर आप चेक कर लीजिएगा, आप गूगल कर लीजिएगा ऋषि सुनक से रिलेटेड, ठीक है। Okay, next news, Japan and Australia ink security pact. अब इन्होंने किस टाइप का सिक्योरिटी पैक्ट किया है ये देखते हैं। देखिए इसमें डिफेंस है, इंटेलिजेंस है, ठीक है, और अच्छा फिर ये डिफेंस फोर्स, डिफेंस फोर्सेस जो है ना ये एक साथ ट्रेनिंग लेंगे नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में, नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में ये एक साथ ट्रेनिंग भी लेंगी, किसकी? जापान और ऑस्ट्रेलिया की जो डिफेंस फोर्सेस हैं, डिफेंस में है, इंटेलिजेंस में है, तो इनको इसको बोला गया है joint declaration on security cooperation, joint declaration on security cooperation इसको बोला गया पूरा जो ये एमओयू है, ठीक है। अच्छा, इसमें क्या है, पी जापान के पीएम है फूमियो किशिदा और ऑस्ट्रेलिया के हैं एंथनी एल्बनीज, एंथनी एल्बनीज और फूमियो किशिदा के बीच में यह पैक्ट हुआ है जो कि joint declaration on security cooperation कहला रहा है। इसमें नॉर्थ ऑस्ट्रेलिया में दोनों की डिफेंस फोर्सेस ट्रेनिंग लेंगी एक साथ और डिफेंस इंटेलिजेंस इस तरीके शेयरिंग ये सब चीज़ें इस पैक्ट को इंक्लूड में इंक्लूडेड है, ठीक है। अगले न्यूज़ पे आते हैं।
जी जिनपिंग थर्ड टर्म इनको मिल गया है। ये पहले ये पहले प्रेसिडेंट इनको तीसरा टर्म मिला है, ठीक है। पहले प्रेसिडेंट इनको तीसरा टर्म मिला है, ठीक। तो इन्हें थर्ड टर्म दिया गया है इस बार, और इसमें कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है नहीं। आगे देखते हैं। इंडो यूएस ट्राई सीरीज, अब देखिए ट्राई सर्विस, इंडो यूएस एक चीज़ इंपॉर्टेंट, दूसरी न्यूज़ है ट्राई सर्विसेज, मतलब Indian air force, army, navy, तीनों सर्विसेज हैं, ठीक है। Ambitious H A D R exercise जिसका नाम है टाइगर ट्रियम्फ 2022। टाइगर ट्रियम्फ 2022 कहाँ होता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, विशाखापट्टनम में। विशाखापट्टनम में क्या नाम है? टाइगर ट्रियम्फ। किसके बीच? इंडो यूएस। क्या है? आर्मी, नेवी, एयरफोर्स, तीनों, ठीक। अच्छा, स्टार्ट कब हुई थी? 2019 में। फर्स्ट टाइम कब हुई थी? 2019 में। टाइगर ट्रियम्फ। ओके, अगली न्यूज़ देखते हैं। W H O alert over Indian made cough syrups. कुछ कफ सिरप्स थी जो गैम्बिया में कुछ नुकसान कर गई, उसके ऊपर डब्ल्यू एच ओ ने अलर्ट घोषित कर दिया है, ठीक है। Elon Musk complete Twitter take over, Twitter को टेक ओवर कर लिया है एलॉन मस्क ने, और ये टेक ओवर जो है वो कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। एट ट्वेंटी एट अक्टूबर को ये हुआ, ठीक है। इसमें ज़्यादा कोई न्यूज़ है नहीं। अगली न्यूज़ देखते हैं, United Nation secretary general visits India. हाँ, ये इंपॉर्टेंट है। कौन है? एंटोनियो गुटरेस। एंटोनियो गुटरेस, ठीक। ये हैं यूएन सेक्रेटरी जनरल। ये रिसेंटली इंडिया आए, इंडिया आए, ये इनकी पहली विजिट थी, ठीक है। ये पहली विजिट थी एक यूएन सेक्रेटरी जनरल की, ठीक है। और इसमें <clears throat> India at the rate seventy five UN, UN India partnership strengthening south south cooperation. इन्होंने एक स्पीच भी डिलीवर किया था आईआईटी मुंबई में, ठीक है। और ये ठीक इतना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं। हाँ, next, Roger Binny replace Sourav Ganguly as BCCI chief. तो पहली चीज़ इंपॉर्टेंट कौन है कि इनसे पहले थे, ये है थर्टी सिक्स बीसीसीआई चीफ, ये है thirty six BCCI chief. Thirty fifth कौन थे? गांगुली थे, ठीक है। थर्टी सिक्स कौन है? बिनी, रॉजर बिनी, ठीक, बिनी। अच्छा, हम्म, तो इसमें दो चीज़ें हैं, थर्टी सिक्स थर्टी फिफ्थ याद रखिएगा। कौन है? रॉजर बिनी। कौन गया? सौरव गांगुली को हटा के बने हैं। इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मिलते हैं, मूव करते हैं नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। ये Ajay Baddu appointed election commissioner, appointed election commissioner. अब इसमें देखिए अजय बद्दू जो है ये गुजरात काडर के आईएएस ऑफिसर हैं, गुजरात काडर के आईएएस ऑफिसर हैं, ठीक है। और ये basically deputy election commissioner poll body के बनाए, डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर हैं, डेप्यूटी इलेक्शन कमिश्नर, ठीक है, गुजरात काडर के। इससे पहले ये गुजरात के वडोदरा के म्यूनिसिपल कमिश्नर भी रहे हैं। इतना ही इंपॉर्टेंट है। तो अजय वद्दू जी को याद रखिएगा अगर वो अपॉइंटमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन आता है इलेक्शन कमिश्नर के, ठीक है। अगले उसमें आते हैं, appointment of chief justice of Karnataka, Rajasthan और जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट को नए वो मिल गए हैं। जस्टिस प्रसन्न बालचंद्र वराले मुंबई हाई कोर्ट को मिले हैं, सही, मुंबई हाई कोर्ट में थे, वहाँ से वो कर्नाटक भेज दिए गए हैं। और जस्टिस अली मोहम्मद मगरे ये जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट में एलिवेट किए गए हैं चीफ जस्टिस पे। और जस्टिस मित्तल जो है वो, जस्टिस मित्तल जो है वो राजस्थान भेजे गए हैं। ठीक, मूव करते हैं नेक्स्ट उस पर। Shehan Karunatilaka wins Booker Prize, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, the seven moon of Maali Almeida. हाँ तो इसमें क्या है, पहली चीज़ की सेहान करुणा करुणा तिलका, ये करुणा तिलक जो है, करुणा तिलक जी हैं, इन्होंने जीता है बुक, बुकर प्राइज 2022 किसके लिए? The seven moons of Maali Almeida, the seven moons of Maali Almeida, Shehan Karunatilaka, ठीक, ओके। अगली न्यूज़ देखते हैं। Angela Merkel facilitated with UNHCR, UNHCR Nansen refugee award. अब ये रेफ्यूजी अवार्ड इनको क्यों मिला ये देखिए आप। ये रेफ्यूजी अवार्ड इन्होंने 2015-16 में जो तकरीबन 1.2 मिलियन रेफ्यूजीज आए थे सीरिया से, तो इन्होंने जर्मनी के बॉर्डर को ओपन कर दिया था, ठीक है, एक तो उसके लिए इनको ये मिला है Angela Merkel facilitated with UNHCR, United Nation, ठीक है, रेफ्यूजी एजेंसी है ये एक, तो उसने इनको अवार्ड दिया है। ये किसके लिए? रेफ्यूजीज़ को इन्होंने जर्मनी का बॉर्डर खोल दिया था और 1.2 मिलियन रेफ्यूजीज़ जो सीरिया से आए थे उनको जगह दी थी अपने देश में। ओके, अगली न्यूज़ देखते हैं। करीम बेंजेमा और एलेक्सिया ने बैलन डी'ओर अवार्ड जीता है, ठीक है, ये फुटबॉल का सबसे बड़ा अवार्ड होता है, ठीक है, ये फुटबॉल का एक बड़ा अवार्ड है। तो करी जो करीम है, ठीक है, ये फ्रेंच हैं, करीम जो है वो फ्रेंच फ्रांस से हैं, और जो आपके एलेक्सिया हैं ये स्पेनिश हैं, ये फ्रेंच प्लेयर हैं और ये एलेक्सिया स्पेनिश हैं, ठीक। और ये फुटबॉल का जो है ना वो बहुत ही कोवेटेड अवार्ड है, ठीक, याद रखिएगा, Ballon d'Or award, Karim Benzema and Alexia Putellas, और इनकी नेशनैलिटी क्या है, ठीक। Hyderabad wins world green city award, Hyderabad wins world green city award, ठीक है, तो ये याद रखिएगा, Hyderabad wins world green city award.
अकेला शहर है जो वहाँ पर इंडिया का वहाँ तक पहुँचा। अच्छा, eighth G twenty parliamentary speak summit, इसको बोलते हैं पी ट्वेंटी भी बोला जाता है। ठीक, कौन गए थे इसमें? ओम बिरला जी गए थे। स्पीकर्स की समिट एक हुई थी। ठीक, ओम बिरला जी ने इसको अटेंड किया। कहाँ हुआ? जकार्ता में हुआ। जितना इंपॉर्टेंट है उतना ही दिया जाएगा आपको। जकार्ता में हुआ, ओम बिरला जी गए और इसको पी ट्वेंटी भी कहा जाता है। ठीक, Lok Sabha speaker Om Birla attended eighth eighth G twenty parliamentary summit where he led the Indian delegation of P twenty conference organisation of G twenty parliaments in Jakarta. ठीक, अच्छा, India will host G twenty leaders summit जो नेक्स्ट ईयर हम लोग 2023 में न्यू दिल्ली में होगी, ये याद रखिएगा 2023 में न्यू दिल्ली में जी ट्वेंटी होगी, न्यू दिल्ली में होगी जी ट्वेंटी। ठीक है, नेक्स्ट न्यूज़ देखते हैं। China launches first solar observatory nicknamed Kuafu one. First solar observatory क्या निकनेम है इसका? कुआफू वन, कुआफू वन। ठीक, कुआफू वन, ओके, चाइना का है ये फर्स्ट सोलर ऑब्जर्वेटरी। अगला आता है ballistic missile launch from Arihant submarine. Arihant submarine से बैलिस्टिक मिसाइल लॉन्च की गई है। कहाँ लॉन्च की गई? ये ये न्यूज़ दूसरे फॉर्म में है, लेकिन ये पहले भी डिस्कस हो चुकी है बे ऑफ बंगाल में। ठीक है, शुरू में मैंने डिस्कस किया था, ये आगे रिपीट कर दी गई है। तो बे ऑफ बंगाल में ये लॉन्च की गई है। उसके बाद आता है Indian navy exercise Prasthan. Indian navy की एक्सरसाइज है Prasthan and offshore security exercise. ठीक, Prasthan was conducted in Krishna Godavari. कहाँ पे हुआ? कृष्णा गोदावरी बेसिन में। ठीक, कृष्णा गोदावरी बेसिन में हुआ ये। और ईस्टर्न नावल कमांड, ये जो आपका ईस्टर्न जो आपका साइड वो है कोस्ट है, उस पर ईस्टर्न ईस्टर्न नावल कमांड ने इसको कंडक्ट किया कृष्णा गोदावरी बेसिन में। इंडियन नेवी का क्या नाम था? प्रस्थान, प्रस्थान। ठीक, अगली न्यूज़ देखते हैं। Defence expo, def defence expo 2022, ये ट्वेल्थ एडिशन है, ट्वेल्थ एडिशन है डिफेंस एक्सपो का। और कहाँ हुआ? गांधीनगर गुजरात। जब से मोदी जी आए हैं बहुत सी चीज़ें गांधीनगर गुजरात में, मतलब गुजरात में बहुत से वो होने लगे इवेंट। तो ये है ट्वेल्थ गांधीनगर गुजरात में होता है ट्वेल्थ डिफेंस एक्सपो। ठीक है, this mega defence exhibition is focusing on land, air, naval and homeland security system. Prime Minister Narendra Modi inaugurated defence expo 2022 in Gandhinagar Gujarat. ठीक, पीएम साहब ने इनॉग्रेट किया इसको। आगे बढ़ते हैं। Singapore and Brunei navies concluded bilateral bilateral exercise, इनके नाम याद रखिएगा, पेलिकन।
ठीक, चांगी नावल बेस पे, चांगी नावल बेस, ठीक है, जिससे इंडिया को भी, भी, अ, से भी बात चल रही है चांगी नावल बेस के लिए, ठीक है। तो उस पर सिंगापुर और ब्रुनेई दो नाम याद रखिएगा, S B, Singapore and Brunei ने अपना, अ, बायलैटरल एक्सरसाइज यहाँ पे की है पेलिकन के नाम से। और ये किस चीज़ का है अगर पूछेंगे पेलिकन किस उसका एक्सरसाइज है, तो नेवी, नेवी को याद रखिएगा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं news. India test fired Agni Prime ballistic missile, range है इसकी 1000 से 2000 किलोमीटर, ठीक। The Agni Prime new generation ballistic missile was successfully test fired, कहाँ हुई? उड़ीसा। कहाँ टेस्ट फायर की गई? उड़ीसा, ठीक। The sleek missile was test, test fired from the mobile launcher from APJ Kalam island, Odisha में एपीजे कलाम आइलैंड से ये लॉन्च की गई, ठीक है। तो ये था हमारा पहला वीडियो, ठीक है, और इसका जो सेकंड पार्ट है वो भी मैं ले आऊँगा, ठीक है। और ये दोनों को आप या तो लिख लीजिएगा, या तो आप इनको लिख लीजिए, और या तो फिर कई बार सुन लीजिए, ठीक है। मैंने इसको शॉर्ट से शॉर्ट रखने की कोशिश की है, सिर्फ इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपको दी है ताकि आपके ऊपर मंथली लोड कम रहे और आप अच्छा परफॉर्म कर सकें एग्जाम में, ठीक है। आपको जीएस पढ़ने का ज़्यादा टाइम मिले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्रेंड्स में शेयर करिए इस वीडियो को। Thank you, thank you very much.